आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो स्टूडेंट, प्रश्न है फ्लोरीन में क्लोरीन की तुलना में निम्न इलेक्ट्रॉन बंधुता होती है क्योंकि, और हम लोगों के पास यहाँ पे चार विकल्प दिए गए हैं, ठीक है। तो देखिए, सबसे पहले ना हम लोगों को ये बात पता है कि किसी भी समूह में जब हम लोग ऊपर से नीचे की तरफ जाते हैं, ठीक है, तो क्या होता है, परमाणु का जो आकार होता है वो बड़ा होता जाता है। तो ऐसे ही हम लोगों के पास क्या होगा, फ्लोरीन होगा, क्लोरीन होगा, ब्रोमीन होगा, आयोडीन होगा, एस्टेटीन होगा, ठीक है। अब क्या है कि इनका आकार नीचे से ऊपर की तरफ बढ़ता जाएगा, यानी कि फ्लोरीन की क्या है, आकार सबसे छोटी है, यानी कि त्रिज्या भी सबसे छोटा होगा, ठीक है, इस पूरे हैलोजन में। तो हम लोग लिख सकते हैं यहाँ पे क्या, फ्लोरीन, फ्लोरीन की त्रिज्या की त्रिज्या हैलोजन्स में, हैलोजन में सबसे छोटी होती है, ठीक है, छोटी होती है। अब जरा सोचिए, अगर आकार यहाँ पे सबसे छोटा है तो जो बाह्यतम कोश में इलेक्ट्रॉन होंगे वो ज्यादा पास-पास में होंगे, है ना, यानी कि इलेक्ट्रॉन का घनत्व क्या हो जाएगा, ज्यादा हो जाएगा। फलस्वरूप, फलस्वरूप इलेक्ट्रॉन का घनत्व, इलेक्ट्रॉन का घनत्व अधिक हो जाएगा, अधिक हो जाएगा, ठीक है, जो कि, जो कि बाहर से आने वाले, बाहर से आने वाले, आने वाले इलेक्ट्रॉन को प्रतिकर्षित करेगा, है ना, प्रतिकर्षित करेगा, और जिसके फलस्वरूप क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रॉन बंधुता सबसे कम हो जाएगी, मतलब क्लोरीन के तुलना में कम हो जाएगी। क्लोरीन होता है तब फ्लोरीन, उसके बाद ब्रोमीन, आयोडीन और एस्टेटीन। अब ब्रोमीन का क्यों ज्यादा हो जाता है, कम हो जाता है फ्लोरीन की तुलना में, तो क्या हो जाएगा? देखिए, जब परमाणु का आकार ज़्यादा बढ़ जाता है तो नाभिक से दूरी क्या हो जाती है? ज़्यादा बढ़ने की वजह से इलेक्ट्रॉन को वो अच्छे से खींच नहीं पाता है। इसी वजह से क्लोरीन का सबसे बढ़िया, उसके बाद फ्लोरीन, उसके बाद ब्रोमीन, उसके बाद आयोडीन, इस तरीके से हम लोगों का बन जाता है। ठीक है, तो ये हम लोगों का रहा उत्तर। अब हम लोग देखें विकल्प, तो देखिए पहले बोला गया फ्लोरीन की बड़ी त्रिज्या के कारण, ये तो बिल्कुल गलत है। फ्लोरीन की छोटी त्रिज्या के कारण इसका घनत्व अधिक हो जाता है, तो यही तो सही हुआ, यानी कि हम लोगों का उत्तर क्या हो जाएगा, दूसरा विकल्प। ठीक है, धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।